आस्मान में उडान भरने वाला हवाई जहाज कभी फ्लाइट के अंदर एर होस्टेस के साथ बत्तमीजी तो कभी गाली कलोच की वज़ा से हमेशा ही सुर्ख्यों में बना रहता है। लेकिन इस बार तो एर इंडिया के एक पाइलेट के अंदर ऐसी हर्कत कर दी जिसकी वज़ा से अब उस पर कारवाई की तलवार लटकने लगी है। इसकी वज़ा से पाइलट का लाइसेंस भी रद हो सकता है लेकिन क्या है इस पाइलट का गुनाह आईए आपको बताते हैं दरसर एरलाइन के इन दो पाइलट्स पर आरोप है कि ये अपनी महिला मित्र को लेकर कॉक्पिट के अंदर गए थे दोनों के लिए ये हरकत अब मुसीबत बन गई है क्योंकि कॉक्पिट में बुलाकर पाइलट ने नियमों का उलंगन किया है साथ ही एक पाइलट को उडान भरने से रोका भी विमान के कॉक्पिट में महिला यात्री के प्रवेश करने के मामले में कैबिन क्रू से इस रिकायत मिली जिसके तुरंत बाद ये एर इंडिया मैनेजमेंट ने पाइलट और सह पाइलट के खिलाफ कारिवाई की एर इंडिया के एक बड़े अधिकारी ने बताया कि AI-445 पाइलट की एक महिला मित्र ने नियमों का पालन किये बिना कॉक्पिट के अंदर एंट्री की है दोनों पाइलटों को एर इंडिया ने आफ रोस्टर कर दिया है इसके साथ इस मामले के लिए जांच समीती भी बनाई गई है जो इस मामले की जांच करेगी हाला कि एर इंडिया के ओर से अब तक कोई आधिकारी क्रतिकरिया सामने नहीं आई है हरानी की बात ये है कि पिसले महीने भी एक पाइलट को इसी मामले में सस्पेंट किया गया था उसके बाद डीजी सी ने भी एर इंडिया के इस पाइलट का लाइसेंस रद्द कर दिया इस पाइलट पर भी आरोब है कि इसने 27 फरवरी को दुबाई से दिल्ली मार्ग पर एर इंडिया के उडान AI 915 के कॉक्पिट में अपनी महीला मित्र को लेकर गया था इस लापरवाही को लेकर विमानन विशिशागी विपल सक्सेना ने कहा ले हवाई अड़े पर उतरना उचाई वाले पहाड़ी इलाकों की वज़़ और रक्षा बलों के ठिकानों की वज़़ से समिधन शील है ये इलाका देश भर में सबसे कठीन परिचारनों में से एक है इसके अलावा इस इलाके में संचालन के लिए अच्छे हेल्थ रिकॉर्ड की जरूरत होती है इसलिए ऑक्सिजन के स्तर को देखते हुए अच्छे हेल्थ रिकॉर्ड वाले कुशल पाइलोटों को ही लेह में उडान के लिए तैनात किया जाता है ये मामला काफी गंभीर है पाइलट के सरकत के बारे में आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं व्यूरो रिपोर्ट क्राइम तक जरूरो रिकॉर्ड पाइलोटों कि अपाइलों कि अधर रिक।